इनकाउंटर किया है दिल्ली के लिए ये चौथी वेव है देश के लिए ये दूसरी वेव हो सकती है लेकिन दिल्ली में दिल्ली के लिए चौथी वेव है चौथी पीक हम लोग इनकाउंटर कर रहे हैं लेकिन ये वाली पीक में जो देखने को मिला है कि exponentially increase हो रहा है, बहुत तेजी से cases, दिन बदिन इतनी तेजी के साथ cases बढ़ते जा रहे हैं, ये चिंटा का विशह है, लेकिन घबराने के जरूरत नहीं है, हम सरकार में इस थिती के उपर पूरी नज़र रखे हुए हैं, और जो भी उचित कदम उठाने के जरूरत है, वो सबी कदम हम लोग उठा रहे हैं, इसको पूरा जो डेटा हम लोगों ने देखा है, उसके इसाब से ये cases तो बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, लेकिन इस बार ये जो करोना की चौथी वेव आई है, ये पिछली वेव से कम सीरियस हैं, कम सीरियस मतलब की एक तो मौतें काफी कम हो रही हैं, और दूसरा, लोगों को अस्पताल में और लोगों को आईसियू में जो भरती होते हैं, वो काफी पिछले उसके मकाबले काफी कम हैं, हम ये देख रहे थे कि अक्टूबर के महीने में, जब लगबग इतने ही case, तीन चार हजार cases डेली आ रहे थे, उस वक्त आ आज लगबग आठ सो के करीब, फिफ्टी परसेंट के करीब patients हैं, उन दिनों में जब डेली तीन चार हजार cases आ रहे थे, चालिस के करीब मौत डेली हो रही थी, आज दस बारा के करीब मौत डेली हो रही हैं, तो अभी ये वाली जो wave आई है, ये पिछली वाली wave के मकाबल अभी जो स्थिती है, सरकार में lockdown किसी भी तरह का करने का कोई विचार नहीं है, हम स्थिती पे नज़र रख्यों हैं, भविश्य में अगर जरूरत कभी पड़ेगी, तो मैं आप से बातचित करके ऐसा कोई निरने लिया जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल कोई lockdown करने का सरकार का निरने, नहीं, ऐसे रकार का विचार नहीं है, लेकिन आज हमने meeting करके ये देखा कि अस्पतालों में और कितनी विवस्था करने की ज़रूरत है, ताकि अगर लोग बिमार हों और वो अस्पताल में admit होना चाहें, तो ambulance की विवस्था, अस्पताल की विवस्था, ventilator की वि यह सारी विवस्थाओं के ओपर आज हम लोगों ने विचार किया है और इसके लिए पूरा प्लैन तयार किया है कि कैसे किन किन स्टेजेज के अंदर आईसियू के बेड्स बढ़ाए जाएंगे, कब-कब प्राइवेट अस्पतालों के अंदर आईसियू के बेड्स आने वाले समय में केसे इसी तेजी के साथ बढ़ते हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने आज पूरी प्लैनिंग की है, मुझे लगता है कि हमारे सामने मोटे-मोटे तौर पे तीन काम हैं, एक इसको फैलने से किस तरह से रोका जाए, जिसमें हम हमेशा कह लगते हैं, टेस्ट डेसिंग एंड़ आिसैलेशन, उसको बहुत एग्रिसिवली अब किया जा रहा है और जहां जहां कंटेनमेंट ζोने बनाने की ज़रूरत और अभिना जाए जाएँगे, और इसको फैलने से रोखने की कोशिश कि जाएगी, लेकिन इसमें सरकार का रोल और तो शायद बहुत कम है, सबसे बड़ा रोल जनता का है, सबसे बड़ा रोल आपका है, हम दिल्ली वालों ने पिछली तीन पीक्स को कितनी खुबसूरती के साथ टैकल किया और हम कामियाब हुएं, मैं आज आप से सबसे हाथ जोड़ के प्राथना करता हूं कि फिर से फैलने से रोक सकते हैं, दूसरी चीज है हॉस्पिटल मैनेजमेंट कि अगर हम बिमार हो जाएं, तो हमारे लिए उचित हॉस्पिटल में जगे होनी चाहिए, हमारे अच्छा इलाज होना चाहिए, उसके उपर सरकार उचित कदम उठा रही है, और तीसरा है वैक्सिनेशन वैक्सिनेशन के उपर सरकार पूरा ध्यान दे रही है, हमें लगता है कि जितना ज़्यादा वैक्सिनेशन किया जाएगा उतना ज़्यादा इस बिमारी पे काबू पाया जा सकता है, हमें खुशी है कि केंदर सरकार ने एक अपरेल से 45 साल से उपर की उमर वालों के वैक्स 6,000 की हो गई है, 71,000 वैक्सिनेशन किये, हमें दो दिक्कते आ रही है, एक तो ये कि केंदर सरकार ने गाइडलाइन किये कि जहां भी वैक्सिनेशन होगा, वो केवल और केवल अस्पताल या हेल्थ फैसिलिटीज के अंदर हो सकता है, उसमें शुरू में ये डर था, कि अगर वैक्सिनेशन के कुछ साइड इफेक्ट हो गए, को रियक्शन हो गया, तो वहां पे तुरूंट कोई फैसिलिटी होनी चाहिए ताए कि उसका इलाज किया जा सके है, लेकिन अब तो चार महीने हो गए, तीन महीने हो गए लगग वैक्सिनेशन करते हुए, कल बता रहे हैं तो केंदर सरकार अगर हमें मास लेवल पे वैक्सिनेशन करना एलाव करें, तो हम कम्यूनिटी सेंटर्स में, स्कूलों के अंदर, मतलब कई सौ हजारों हम फैसिलिटीज क्रियेट करके इसको युद्ध स्तर के उपर वैक्सिनेशन ड्राइव शुरू कर सकते हैं, और अग करेंगे, हम एम्बुलेंस का इंतजाम कर दें, तुरंट कोई फर्स्ट एड का इंतजाम कर दें, अगर किसी को बाइचांस कोई रियक्शन वगएरा होता है, तो इसको देख बाहल करने का इंतजाम किया जा सकता है, लेकिन अगर हम नॉन हेल्थ फैसिलिटीज में अलाव नहीं करेंगे, तो इसकी एक सीमा है, जिसके बियोंड हम नहीं जा पाएंगे, और दूसरा ये कि अभी उम्र पैंतालिस साल की उम्र वाला क्लॉज हटाके, और सारी जंता को एक साफ वैक्सिनेट, युद्स तरके उपर वैक्सिनेशन करने का कारे कर देना चाहिए, ताकि इस तर पे वैक्सिनेशन करने की इजाज़त देगी, और अंतमे मैं जंता से अपील करना चाहता हूं कि दिल्ली की जंता ने बड़े-बड़े काम करके दिखाएं और ये चौथी वेव भी हम लोग जरूर इस पे काबू पाएंगे, लेकिन आपसे फिर से अपील है कि मास् जरूर पेहनी हैं, सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए और अपने हाथों को लगातार साबून से या सैनिटाइजर से साफ करते रहे हैं, बहुत बहुत शुक्राइब